हेलो दोस्तों, आज हम आपके साथ एक पैंट प्लाजो की कटिंग और stitching करना बता रहे हैं। ये जो पैंट प्लाजो है नॉर्मल वाला नहीं है, ये हम stitching वाले कपड़े में बना रहे हैं। जैसे अब विंटर्स में stitching वाला कपड़ा बहुत ज़्यादा आता है, तो उसके अंदर हमने ये पैंट प्लाजो बनाना है। मेरी फ्रेंड है नीतू, उनको ये प्रॉब्लम आ रही थी। वो वो मुझसे कई दिन से पूछ रही थी कि इसमें मार्जिन कितना रखना है, लेंथ में कितना मार्जिन रखते हैं, चौड़ाई में कितना रखते हैं और क्रॉच एरिया कितना रखना है। तो ये सारे डिफ़िकल्टीज़ हैं, जो सारी प्रॉब्लम्स हैं, हम इसमें सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये कपड़ा लिया है। यहाँ पे जो कपड़ा लगेगा बड़े पने का होगा तो एक मीटर में चल जाएगा, अगर छोटा पना है तो आप नॉर्मल में डेढ़ मीटर कपड़ा ले लीजिए। तो मेरे पास ये थोड़ा छोटा पना है, लेकिन मेरे पास सवा मीटर ही कपड़ा है, तो इसमें मैं आपको बताऊंगी कैसे बनाना है। आप देखिए कितना stitching है इस कपड़े में, बहुत ज़्यादा स्टेच है। तो इसके अंदर कितना मार्जिन रखना है, कैसे इसकी कटिंग करनी है, चलिए इसको शुरू करते हैं। कपड़े को हमने सेट करके रख लिया है। अब आप देखिए यहाँ पे जो हिप का एरिया है वो 44 है, तो इसमें हमने दो जोड़ना है। नॉर्मली में हम 4 प्लस करते हैं, लेकिन यहाँ पे 2 प्लस करेंगे तो ये 46 हो जाएगा। तो यहाँ पे 46 को हमने डिवाइड कर लेना है 4 से, तो यहाँ पे साढ़े ग्यारह आएगा। साढ़े ग्यारह इंच हम यहाँ पे घेर लगा लेते हैं। और जो क्रॉच एरिया है वो हमने 11 इंच लगाना है, क्योंकि ये stitching वाला कपड़ा है, बहुत ज़्यादा क्रॉच एरिया इसके अंदर नहीं लगेगा। तो यहाँ पे हम 11 इंच क्रॉच एरिया लगा लेते हैं इस तरह, और इस लाइन को हम सीधा कर लेते हैं। ये जो मेज़रमेंट है ये 44 इंच हिप का है, इससे आगे पीछे करना है तो आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे अब जो एल बनेगा वो 2 इंच का बना लेते हैं। अब यहाँ पे थाइस का निशान लगाना है। थाइस में बहुत ज़्यादा लूजिंग देने की ज़रूरत नहीं है, ओनली सिलाई का मार्जिन ही आपने देना है। आधा इंच दूसरी साइड से आएगा, आधा इंच इधर से आएगा, जो बीच का एक गैप है हमारा थाइस का वही रखेंगे। यहाँ पे जैसे 24 इंच हमारा थाइस का नाप है तो 1 इंच उधर चला जाएगा सिलाई में, 1 इंच इधर चला जाएगा, तो 26 लगा लेते हैं। तो यहाँ पे मैं 13 का नाप लगा लेती हूँ, 13 इंच हम यहाँ पे थाइस लगा रहे हैं। और अब हम इसको यहाँ पे शेप दे लेंगे गोलाई की, तो ये हमारा क्रॉच एरिया हो जाएगा। अब हम इसकी लंबाई लगा लेते हैं। प्लाजो जितना भी आपका लंबा है उससे 1 इंच कम रखिएगा, क्योंकि ऊपर की तरफ 1 इंच की बेल्ट हमारी लग जाएगी। जैसे कि 37 इंच हमारा तैयार है, तो मैं 36 इंच पे यहाँ पे लंबाई लगा रही हूँ और नीचे की तरफ फोल्डिंग का निशान भी हम लगा लेंगे। यहाँ पे साइड में 2 इंच छोड़ते हुए पौंचे का निशान लगाएंगे। पौंचे का निशान भी बहुत ज़्यादा खुला नहीं लगाना है, यहाँ पे ज़्यादा मार्जिन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कपड़ा बहुत stitching में है, ये खुल जाएगा। यहाँ पे हमने पौंचा लगा लिया है 7 इंच और नीचे की तरफ 2 इंच एक्स्ट्रा लगा लेंगे फोल्डिंग का।
तो यहाँ पे अगर कोई जैगिंग बनाना चाहता है तो उसके लिए ख़ास टिप है। कई लोगों ने ये पूछा है कि हम जैगिंग कैसे बनाएं। तो जैगिंग में आपने बिल्कुल भी मार्जिन नहीं रखना है। जैसे हमने यहाँ पे लूजिंग का दिया है सिलाई के लिए, तो जैगिंग में आप बिल्कुल भी मार्जिन नहीं रखोगे। जो आपका नाप आया है उसी नाप पे आपने इसकी कटिंग कर लेनी है और जो आपकी बॉडी के साथ ये फिटेड हो जाएगा तो ये जैगिंग की लुक देगा। तो यहाँ से नीचे से ऊपर की तरफ थोड़ा सा इसको इस तरह कर्व देते हुए मिला लेते हैं। यहाँ पे आपने 15 से 16 इंच पे इसको मिला लेना है। अब हम नीचे की तरफ एक्स्ट्रा मार्जिन रखते हुए 1.5 से 2 इंच का इसकी कटिंग करेंगे। अब लीजिए फ्रंट की कटिंग हमारी हो चुकी है। अब हमने बैक की कटिंग करनी है। सेम वैसे ही कपड़े को फैलाकर रख लेते हैं। इस तरह मैंने डबल में फोल्ड करके रखा है। अब हम इस कपड़े को इसके ऊपर रखेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसके ऊपर रख लिया है और नीचे से अब इसकी कटिंग करना शुरू कर देते हैं। मेरे पास कपड़े की लंबाई थोड़ी सी कम है ऊपर से, तो उसमें हम जोड़ डाल देंगे, वो कोई इशू नहीं है। अब हम यहाँ पे 1 इंच का गैप देंगे, इसमें 1 इंच का मार्जिन पीछे वाले पल्ले में हम ज़्यादा रखेंगे। इस तरह 1 इंच का मार्जिन लगाते हुए ऊपर की तरफ आते हैं और क्रॉच एरिया है वो भी हमने बहुत ज़्यादा खुला नहीं लगाना है क्योंकि ये फिटेड बन रहा है, थोड़ा सा फिटिंग में है। तो इस तरह बढ़ाते हुए हम 1 इंच का क्रॉच एरिया इसमें बढ़ा लेते हैं। तो इसको अब निशान को हम कर लेंगे सीधा। इस तरह सीधा करते हुए इसकी गोलाई अब हम पीछे की तरफ से दे देते हैं। तो लीजिए ये मार्किंग हमारी हो गई है। अब हम इसकी कर लेते हैं कटिंग। और ऊपर की तरफ थोड़ा कपड़ा कम है, वहाँ पे हम जोड़ लगाएंगे, वो मैं आपको दिखाऊंगी। अब यहाँ से इसकी हमने एक्स्ट्रा कपड़े की सारे की कटिंग कर देनी है। कई लोग लेगिंग बनाते हैं स्ट्रेचेबल कपड़े की, वो थोड़ा अलग तरीके से बनती है, वो मैं भी आपको बता दूंगी। तो यहाँ पे हमने इसकी कटिंग कर देनी है। तो लीजिए नॉर्मली पैंट प्लाजो की कटिंग हमारी हो चुकी है। अब हमने ऊपर के हिस्से में जोड़ लगाना है कपड़े का। ये कपड़ा जो है ऊपर थोड़ा कम है तो बचा हुआ कपड़ा हम इसके ऊपर रखेंगे। ये हमारा फ्रंट है, इसको हम नीचे की तरफ कर देते हैं, पहले एक बार हटा देते हैं। हाँ जी, इस तरह कपड़े को रखते हैं इसके ऊपर और इसके ऊपर रखने के बाद हमने 4 इंच बड़ा इसको कट करना है। जो पीछे का हिस्सा है एक्स्ट्रा वो 4 इंच होना चाहिए और इसमें से हमारी इलास्टिक भी लगेगी और क्रोच एरिया हमारा थोड़ा सा बढ़ा हुआ भी आएगा। लीजिए मैंने इस तरह इसकी कटिंग कर ली है और अगले हिस्से को मैंने 1 इंच डाउन दे दिया है। यहाँ पे जो फ्रंट का क्रोच एरिया है उसको मैंने 1 इंच डाउन दिया है। ये डाउन देना ज़रूरी है, तभी आपके पैंट प्लाजो की फिटिंग अच्छी आती है। और यहाँ पे 2.5 इंच पे हमने प्लेट का निशान भी लगा लिया है। मैं आपको दिखा देती हूँ कितना आपने कट करना है फ्रंट का हिस्सा। तो ये देखिए 1 इंच ही हमने इसको कट किया है। तो लीजिए अब कटिंग सारी प्लाजो की हो चुकी है। अब हमने क्या करना है, पहले ये जोड़ लगा लेना है पीछे के हिस्से के, अगर आपका कपड़ा कम है। अगर नहीं है तो बिल्कुल ऐसे ही आपने सिलना शुरू कर देना है।
जोड़ लगाने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ, फिर हमने यहाँ पे क्रॉच एरिया को सिलना है। इस तरह कपड़े को रखते हुए हम सिलाई लगा लेते हैं दोनों हिस्सों में, इधर भी और इधर भी। तो लीजिए सिलाई मैंने इस तरह लगा ली है। अब हम क्या करते हैं, इसको इसके ऊपर सीधा रखते हुए इस तरह क्रॉच एरिया को सिलना शुरू करेंगे। दोनों क्रॉच एरिया हमने ऐसे ही सिल लेने हैं और यहाँ पे एक इंच का क्रॉच एरिया पहले छोड़ते हुए हमने इसको सिलना है। जैसे अगले हिस्से में भी और पिछले हिस्से में भी सेम ऐसे ही सिलाई लगानी है। क्रॉच एरिया पूरा नहीं सिलना है, नीचे की तरफ से एक इंच छोड़ देंगे। तो देखिए मैंने सिलाई यहाँ पे क्रॉच एरिया में लगा ली है और नीचे से हमने छोड़ दिया था एक इंच। और अब हम क्या करते हैं, इसको खोल लेते हैं। इसको पल्ले को हमने दोनों पल्लों को सिलना है क्रॉच एरिया को आपस में, तो इसको पहले खोल लेते हैं इस तरह। खोलने के बाद नीचे रखेंगे और दूसरे पीस को भी इसी तरह खोल लेते हैं। तो लीजिए इस तरह खोलने के बाद इस तरह क्रॉच एरिया को आपस में मैच करते हैं। मैच करने के बाद हमने इन लेग्स की अंदर की सिलाई लगानी है। ये सिलाई हम लगाएंगे। अभी एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि ये stitching वाला कपड़ा है, आपने इसको बिल्कुल खींचना नहीं है, ढीले हाथों से सिलना है। जो भी कम ज़्यादा होगा वो नीचे की तरफ हो जाएगा, उसकी हम कटिंग कर देंगे, कोई टेंशन नहीं है। लेकिन खींचेंगे बिल्कुल नहीं। अगर आप कपड़े को खींच के पूरा करने की कोशिश करोगे तो जो प्लाजो के अंदर से खिंचाव आना शुरू हो जाएगा और इसकी फिटिंग भी अच्छी नहीं आएगी। देखिए इस तरह मैंने एक सिलाई लगा दी है। अब दूसरी साइड भी ऐसे ही सिलाई लगा लेंगे। और यहाँ पे अब हमने क्रॉच एरिया को कैसे सेट करना है, ऐसे पकड़ेंगे क्रॉच एरिया को और दोनों पल्लों को इस तरह सिलाइयों को आगे पीछे करते हुए इस तरह एक सिलाई इसके ऊपर लगा लेते हैं। यहाँ से क्रॉच एरिया हमारा कंप्लीट हो जाएगा। इसको हमने देखिए मैं दोबारा से दिखाती हूँ आपको। इस तरह इसके ऊपर रखते हुए क्रॉच एरिया को पहले कंप्लीट कर लेना है। क्रॉच एरिया सिलने का ये सबसे बेस्ट वाला तरीका है, ऐसे ही सिलिएगा आपके पैंट प्लाजो में बिल्कुल भी खिंचाव नहीं आएगा। अब हमने जो कपड़ा नीचे से बढ़ा है दोनों तरफ से बराबर करते हुए दूसरी तरफ भी उतना ही बढ़ाना है और इस सिलाई को हम कंप्लीट कर लेंगे। एंड पे आते हुए हमने थोड़ा सा सिलाई को स्टॉप कर लेना है, क्योंकि अब हम यहाँ पे इलास्टिक लगा रहे हैं तो थोड़ा सा कपड़ा हमें खुला छोड़ना पड़ेगा। अगर आप पॉकेट लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं। पॉकेट लगाने का वीडियो ऑलरेडी मेरे पेज पे है, चैनल पे है, तो आप देख सकते हैं। इतना हमने दोनों साइड को सिलते हुए दोनों साइड से खुला रख लिया है, क्योंकि हम इसको बाद में कंप्लीट करेंगे जब हम इलास्टिक लगा लेंगे। तो लीजिए दोनों सिलाइयाँ हमारी ऑलमोस्ट लग चुकी हैं। अब हमने फ्रंट के पल्ले में पहले प्लेट्स डाल लेनी है जो हमने निशान लगाया था। ये प्लेट्स की लंबाई तकरीबन चार से पाँच इंच होती है। दोनों सिलाइयों को इस तरह आपने ऊपर से चौड़ा और नीचे से बिल्कुल नैरो कर देना है, ऐसे ही प्लेट्स डाली जाती है। अब हम साइड वाले कपड़े को, जो हमारा लेफ़्ट साइड है, लेफ़्ट साइड वाले कपड़े को इस तरह फोल्ड करना है और नीचे की तरफ एक पट्टी रखते हुए इस तरह हुक लगानी है, क्योंकि ये जो हमारा लेफ़्ट साइड है इसी तरफ हमारी हुक लगती है, राइट साइड हमारा बंद रहता है।
अब हम इसे इस तरह स्टिच कर लेंगे। इस साइड हमारी हुक लगनी है। तो लीजिए, ये हमारा इस तरह कंप्लीट हो गया है। तो एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देते हैं। अब हमने इसके अंदर इलास्टिक लगानी है। पहले बेल्ट बना लेते हैं। बेल्ट का जो कपड़ा है वो हम बुकरम के साथ बनाएंगे। यहाँ पे मैंने सवा इंच चौड़ी बेल्ट रोल ली है। अब इसके ऊपर इसको रख लेंगे और जो बेल्ट की लंबाई है वो हमारे प्लाजो की लंबाई से मैंने तीन से चार इंच एक्स्ट्रा रखी है। अब हम इसको इस तरह स्टिच करते हुए बेल्ट रेडी कर लेंगे। बेल्ट हमारी तैयार हो चुकी है। आधा इंच कपड़ा छोड़ते हुए मैंने इसको कट कर लिया है। अब हम इसे इस तरह रखेंगे और जो बेल्ट वाला हिस्सा है, फ्रंट वाला हिस्सा है, उसको इसके ऊपर रखते हैं। इसके ऊपर रखते हुए इस तरह सिलाई लगा लेंगे। एक सीधी सिलाई लगानी है। बेल्ट लगाना आप ध्यान से देख लीजिए और इलास्टिक डालना भी, तो आपको प्लाजो सिलने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो देखिए यहाँ पे इसको मैंने इस तरह स्टिच कर लिया है। अब कपड़े को अंदर की तरफ करते हुए ऊपर से भी फोल्ड कर लेंगे। तो लीजिए, बेल्ट हमारी इसी तरह बन गई है और ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ये बाद में अंदर की तरफ फोल्ड हो जाएगा। अब हमने पीछे के हिस्से में इलास्टिक लगा लेनी है। इलास्टिक हमने यहाँ पे तेरह इंच की लंबी काटी है। अब हमने इसको पहले बराबर करना है और यहाँ पे कट लगा लेना है। जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वही हमारा फोल्ड होगा। अब हमने इसे ऐसे रखते हुए पहले एक साइड से स्टिच करना है, फिर हम दूसरी साइड से भी ऐसे ही स्टिच करेंगे। जितना कपड़ा आपका एक्स्ट्रा है दोनों साइड से उतना ही आप रखेंगे। पहले इसको आपने बराबर कर लेना होता है। बराबर करने के बाद ही आप इसे इस तरह सिलाई लगाओगे। इसे भी एक साइड से स्टिच कर लेते हैं। अब हमने इसको खींच के कपड़े के ऊपर सिलाई लगानी है। जो हमारी इलास्टिक है उसके ऊपर बिल्कुल भी सिलाई नहीं आनी चाहिए। तो लीजिए, इसको हम इस तरह फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेंगे पूरे में और ऊपर की एक दबाव की सिलाई होती है जो प्लाजो की, वो भी लगा लेते हैं। तो उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो लीजिए, ये हमारा पीछे का हिस्सा रेडी हो गया है। हमने इसको सिल लिया है साइड से भी और अब हम यहाँ पे हुक लगाएंगे। हुक लगाने के लिए ये हमारे पास जो प्लाजो के अंदर हुक है वो है। अब हम इसको इस, इसके अंदर सेट कर देते हैं। दोनों साइड की हुक लगाकर हमने इसको रेडी करना है और उसके बाद हमारा ये ऑलमोस्ट प्लाजो रेडी हो जाएगा। इसको पहले अंदर की तरफ प्रेस करते हुए इसके ऊपर लॉक लगा देते हैं। किसी भी इस तरह हैवी चीज़ से आप इसको अच्छी तरह ठोक दीजिए तो उसके बाद ये आपका प्लाजो रेडी हो जाएगा। हुक हमने यहाँ पे लगा दी है और इस तरह ये हमारी बंद हो जाएगी। अब हमने नीचे की तरफ इसको फोल्ड करना है। अगर कोई डिज़ाइन बनाना चाहते हो प्लाजो के अंदर तो वो भी आप बना सकते हो। इसको हमने इस तरह फोल्ड करना होता है। फोल्ड करने का सबसे आसान तरीका है कि अंदर की तरफ से प्लाजो को इस तरह थोड़ा सा खोल लीजिए और उसके बाद इसको फोल्ड कीजिए।
तो इस तरह हमारा ये जो सिलाई वाला हिस्सा है उसको इस तरह खोल लेते हैं और इस तरह सिलाई को लगा लेते हैं। यहाँ पे अगर आप तुरपाई करना चाहते हैं तो तुरपाई भी कर सकते हैं। दोनों हिस्सों को हमने इसी तरह स्टिच कर लेना है। मैं वैसे यहाँ पे एक लेस लगाऊंगी। लेस लगाने के बाद फिर आपको मैं दिखा देती हूँ सिलाई लगाने के बाद कि ये प्लाजो हमारा कैसा बनकर रेडी हुआ है। तो लीजिए पैंट प्लाजो हमारा बनकर तैयार हो गया है। मैंने इसको प्रेस भी कर लिया है, बहुत ही परफेक्ट आया है। नीचे की तरफ से मैंने इसको लेस लगा के ऐसे थोड़ा सा डिज़ाइनिंग दी है। आपको ये प्लाजो कैसा लगा है हमें बताइएगा ज़रूर। स्ट्रेचेबल कपड़े में आपने इसी तरह मार्जिन लेते हुए, इतना ही मार्जिन रखते हुए आपने इसकी कटिंग करनी है और stitching करनी है, तो आपका परफेक्ट पैंट प्लाजो बनकर रेडी हो जाएगा। लूज़ प्लाजो में आपने कोई मार्जिन नहीं रखना है ख़ास ज़्यादा, तो उसको आपने सीधा ही चारों पल्ले एक तर, एक एक जैसे काट लेने हैं। उसकी मैं वीडियो अलग से बना दूंगी। तो लीजिए डमी के ऊपर मैंने इसको पहनाकर दिखाया है। बहुत ही परफेक्ट ये हमारा पैंट प्लाजो stitching वाले कपड़े में बनकर आया है। आपको वीडियो कैसा लगा है हमें बताइएगा ज़रूर। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे मिलते हैं किसी नए डिज़ाइन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।